दूसरी तरफ धीरे धीरे जेपी पावर अपर सर्किट में लगा। क्या शायद अपर सर्किट में लगने की कोई विधि एक ऑपरेटर गेम था? क्योंकि रहे हैं deep search 6 और आज बात करेंगे jp associates और जेपी पावर की। जहां आज jp associates ने लोअर सर्किट आपको शुरू से ही दिखाया और वहीं दूसरी तरफ धीरे धीरे जेपी पावर अपर सर्किट में लगा। क्या शायद अपर सर्किट में लगने की कोई विधि एक ऑपरेटर गेम था? क्योंकि jp associates तो सर लोअर सर्किट में आज था। मैं आपको कई दिनों से jp associates के बारे में बता रहा हूं कि अगर jp associates निगेटिव रहा तो वहीं पर दूसरी तरफ जेपी पावर भी आपको गिरता हुआ दिखाई देगा। एक मसला जो चल रहा है 3 जून का, जहां पर एनसीएलटी jp associates के जो निलंबित बोर्ड है सुनील शर्मा, उनकी एक याचिका पे सुनवाई कर रहा है, जहां पर एनसीएलटी के द्वारा जो दिवालिया करने की प्रक्रिया चालू की गई थी उसके ऊपर निलंबित बोर्ड के द्वारा कुछ याचिका लगाई थी, उस पर सुनवाई होनी थी आज, यानी कि 24 जून को। ये मैं आपको पहले ही बता रहा था। तो भैया बैंकरों को खुश नहीं कर पाया है, सीधा सीधा समझिए कि बैंकर इससे खुश नहीं है, क्योंकि एक मुश्त किस्त देने के वादे जो jp associates ने किए थे कि भैया वो एक बारी में सारा पैसा दे देगा, 18 सप्ते का उसका टाइम है, तो 24 तारीख को ये पता लगना था। तो ये जो न्यूज़ है अभी आई है और इसके अंदर देखने में ये मिला कि बैंकर इससे खुश नहीं है। 2017 में jp associates के खिलाफ दिवालिया याचिका लगाई गई थी बैंकरों के द्वारा और उसे 6 से 7 साल बाद इसे एनसीएलटी ने मंजूर किया था। उस पर ही 3 जून के चीज़ों के साथ मसले चल रहे थे, जहां पर अब बैंकर भी खुश नहीं है। जहां पर एक तरफ से कहा गया था एनसीएलटी के द्वारा एक बार सोच विचार कर ले बैंकर, यानी बैंक का जो समूह है, पर उन्होंने सोच विचार करने के बाद उनको ना खुश लगा। देखो सर, 2017 में जिस तरीके से चीज़ें चल रही थी तो करीब 26,000 करोड़ रुपए थे। कितने थे? 26,000 करोड़ रुपए। और jp associates ने पेशकश कितनी की है? 16,200 करोड़ रुपए, यानी कि 26,000 करोड़ जो देने हैं उसमें से 16,200 करोड़ रुपए एक मुश्त किस्त में दे देगा 18 सप्ताहों के अंदर, ये jp associates ने बताया। पर इस पे वो नाखुश रहे। निगेटिव देखने को jp associates और जेपी पावर मिल सकता है। बहुत निगेटिव न्यूज़ है। आगे जो मसले होंगे न्यूज़ के द्वारा होंगे। देखो सर, तभी मैं कहता हूँ कि आप न्यूज़ पर ज़्यादा वर्क करें, उसे न्यूज़ को समझें। और जब ये न्यूज़ निकल कर आई थी तो हमने जेपी पावर से पहले ही अपनी स्थितियों को अलग कर लिया था। jp associates के शेयर हमारे पास नहीं थे। और यही चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि जो चीज़ होने ना होने पर एक न्यूज़ पर टिक जाए तो उसमें से सबसे पहले अपने को बचाव करना चाहिए।
आज जेपी पावर जैसे उछला तो लोग कह रहे सर कुछ अच्छा हो गया। भैया अच्छा तो तब होगा जबकि जब चौबीस तारीख की जो चीज़ें होने वाली थी उसमें अच्छा होता। तो jp associates तो अब टेंशन में है ही, उसके साथ साथ जेपी पावर भी आपको शायद कल टेंशन में मिल सकता है। फिर भी जेपी पावर एक अलग पावर सेक्टर का शेयर है जो अपने फंडामेंटल को मजबूत करता जा रहा है, सेल्स अच्छी करता जा रहा है। कुछ विधियां होती हैं उसके अंदर हमें चीज़ें देखनी पड़ती हैं। न्यूज अब ये नाखुश हुए हैं इसके अंदर तो गिरावट तो होनी है, क्या पता आगे जाकर कुछ और प्रस्ताव बैंक भी रखे इसके साथ साथ, तो वो आगे की न्यूज़ है। फिलहाल तो यहाँ निगेटिव चीज़ें आ गई हैं। किसी को भी खरीदने बेचने की सलाह मेरे चैनल पर बिल्कुल भी नहीं है। और आपके लिए आज मैंने दूसरे चैनल पर सर अडानी एनर्जी, अडानी ग्रुप और अडानी सीमेंट के ऊपर मैंने आपको काफ़ी विशेषताएं के तौर पर बताया है। दूसरा विंड एनर्जी के तहत इंडिया में क्या हो सकता है उसके ऊपर बताया है, तो कृपया सार्थक, sarthak bazar se चैनल को भी आप देख सकते हैं। से jp associates पर बहुत निगेटिव न्यूज़, फिर दोबारा से समझिए, जो jp associates ने कहा था कि एक मुश्त किस्त ले लो जो सोलह हज़ार दो सौ करोड़ की थी, उससे बैंकर जो हैं निराश हैं, उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगा। तो ये क्या हो गया, फिर निगेटिव ही हो गया ना। तो ये चीज़ें आपको समझनी है। तो फिर मिलेंगे आपसे नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए।